हेलो दोस्तों, की हाल चाल है? दोस्तों, आज का वीडियो हम कंटिन्यू करेंगे। हमने यहाँ तक आपको क्वेश्चन करा दिए थे, निम्न में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? वो लिया था ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट है, भीमराव अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। हमने यहाँ तक आप सभी को क्वेश्चन करा दिए थे। दोस्तों, आप सभी के लिए डेली इंपॉर्टेंट क्लास आ रही है, तो कोई सा वीडियो मिस ना करें आप सभी। ये वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। मेरा नाम राम है, आप देख रहे हैं Gee Study. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट। आज की वीडियो में पढ़ने वाले हैं Y Group में लगातार पूछे गए प्रश्न। ये वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, आप शेयर जरूर कर देना। देखते हैं पहला क्वेश्चन, निम्न में से महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? वो कहा था ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है आपका, सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहा था। आगे देखते हैं हम, निम्नलिखित में से गदर पार्टी के प्रमुख नेता कौन थे? दोस्तों ये Y Group में लगातार पूछे गए हैं, तो याद कर लेना, इस बार पूछे जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। वो थे ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट है, लाला हरदयाल गदर पार्टी के प्रमुख नेता थे। नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है ये। आगे देखते हैं हम, मानवता के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर का सिद्धांत किसने दिया था? वो दिया था ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट है, श्री नारायण गुरु ने एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर का सिद्धांत दिया था। आगे देखते हैं हम, साल 1916 में होम रूल लीग आंदोलन किसने शुरू किया? वो किया था ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट है, एनी बेसेंट ने। यदि दोस्तों ऑप्शन में बाल गंगाधर तिलक आए तो आप बाल गंगाधर तिलक करके आना, क्योंकि होम रूल लीग आंदोलन बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने शुरू किया था। वो कब शुरू किया था? 1916 में। नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है ये, आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। पिछली बार पूछा गया था कि होम रूल लीग आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1916 में। तो इस डेट को याद कर लेना, ये एग्जाम में पिछली बार पूछा गया है, तो ध्यान से याद कर लेना इस क्वेश्चन को, ये रिपीट होता रहता है आपके एग्जाम में। आगे देखते हैं हम, विश्व का सबसे पुराना मंदिर कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। वो है ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट है, मुंडेश्वरी देवी मंदिर बिहार में है। नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों ये क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि विश्व का सबसे पुराना मंदिर कहाँ पर है? वो है बिहार में, तो नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं हम, भारत में किसे अर्थव्यवस्था के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है? वो किसको मिला है? ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट है, अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है। नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखते हैं हम, किस देश ने पहली बार कागज की मुद्रा की शुरुआत की थी? अंडरलाइन कर लेना, इंपॉर्टेंट है। वो की थी ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट है, चीन ने पहली बार कागज की मुद्रा की शुरुआत की थी। नोट कर लेना, कागज के नोट चलाए थे चीन ने। आगे देखते हैं हम, नावी वर्ष किस देश का ऐतिहासिक नाम है? किस देश का है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है आपका, भारत का है नावी वर्ष ऐतिहासिक नाम। नोट कर लेना, इसे इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, अंडरलाइन जरूर कर लेना आप। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिए आप, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आप। हमने आप सभी के लिए डेली इंपॉर्टेंट क्लास स्टार्ट कर दी है। अभी तो आपने पिछला वीडियो देखा, आप जाके देख लीजिए, हमने आई बटन पर लिंक दे दिया है। डेली क्लास आ रही है तो कोई सा वीडियो मिस ना करें आप सभी, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे देखते हैं हम, अंग्रेजों की सहायक गठबंधन की नीति का पहला शिकार कौन बना? वो बना था ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट है, हैदराबाद। सहायक गठबंधन की नीति का पहला शिकार बना था हैदराबाद। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट उत्तर है, नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं हम, भारतीय राजनीति का ग्रेट ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में तो जरूर नोट कर लेना, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट है, दादा भाई नौरोजी को भारतीय राजनीति का ग्रेट ओल्ड मैन कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, इस बार पूछा जा सकता है तो याद कर लेना आप ध्यान से। आगे देखते हैं हम, भारत में पहली यूरोपीय बस्ती किस स्थान पर स्थापित की गई थी? वो की गई थी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है, कोच्चि में पहली यूरोपीय बस्ती स्थापित की गई थी कोच्चि में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है इसका। आगे देखते हैं हम, बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर किसे बैठाया गया? दोस्तों इंपॉर्टेंट है, पिछली बार पूछा गया था बक्सर की लड़ाई कब हुई थी, आपको सन बताना नीचे कमेंट में, इसका उत्तर किस किस को पता है बक्सर की लड़ाई कब हुई थी। इसमें पूछा गया है कि बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर किसे बैठाया गया? वो बैठाया गया था ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट है, मीर जाफर को। बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर मीर जाफर को बैठाया गया था, नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं, गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के युग में प्राप्त हुआ था? वो हुआ था ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट है, कनिष्क युग में गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान प्राप्त हुआ था। आगे देखते हैं हम, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बेहद इजी है, सबको इसका उत्तर पता होगा। वो दिया था ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने नारा दिया था वेदों की ओर लौटो। एग्जाम में बहुत बार पूछा गया था, नोट कर लेना। दोस्तों आज की वीडियो में हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं जो आपके एग्जाम Y Group में लगातार पूछे गए हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो आप प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बगल वाली घंटी दबा देना। हम आपके लिए डेली इंपॉर्टेंट वीडियो ला रहे हैं, कोई सा वीडियो आप मिस ना करें, आपके एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। चैनल पे आप मेरे साथ बने रहें, इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है। जय हिंद।